सब्सक्राइब कीजिए टेकनार व्यू चैनल को और बेल आइकन को दबाईए हिंदी टेकनिकल वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए आज के इस वीडियो में हम करेंगे स्पीड टेस कंपारिजन सैमसंग गालक्सी एम 20 और रियल्मी यूवन के बीच में मिलता है एकजना 7904 प्रोसेसर के साथ 4GB का राम जाहां रियल्मी यूवन में हमें मिलता है ओके दोनों ही फोन रिस्टार्ट हो रहा है और चलॉक पर जब 5 सेकंद्स हो था तब अमने दोनों को रिस्टार्ट किया है तो नाव देखते है कौन से फोन पहले बूट होता है और तो यूवन पहले बूट हो गया 32-5 मतलब 27 सेकंद्स में और मोर दन 10 सेकंद्स के बाद M20 भी बूट हो गया तो यहां से स्टॉपवच को साइड में रख लेंगे और जैसे आप देख सकते के दूसरे स्पीट टेस्ट के तर आज भी हमरे पास से कुछ डेली उसिंग और सोचल लाप्स जैसे फोन कामरा इंस्टाग्राम ट्विटर फेस्बुक गूगल मैप्स अडोबी प्रीमेर क्ल दिन्सरानिंग नहीं है तो डेस्ट को स्ट व्सटाट करेंगे नि जाकर दोनों में ही कुछ इंड़ को चला लेंगेphony क्यूम Tekと思います यहां से चला लेते हैं पहले लोयख को वा Monday से के मरा में और राइट नाव चलते हैं इंस्टाग्राम पे और होम स्क्रीन में वापस जाके यहां से इंस्टाग्राम को चला लेते हैं इन 3, 2, 1 इंस्टाग्राम एक सगेंड पहले लोड हुआ यूओन में पर लोडिंग टाइम में बहुत ही नेगलिजबल डिफरेंस है चले जाते हैं फेस्बुक में और फेस्बुक को यहां से चला लेते हैं फेस्बुक को सगें यूओन ने पहले कर लिया ओके तो यहां से वापस चलते हैं होम स्क्रीन में और चला लेते हैं Google Maps जैसे आपने ने दिखा Google Maps काफी पहले लोड हो गया Realme you one में more than 5 seconds के बाद Google Maps लोड हुआ Galaxy में पर दोनों फोन में Maps लोड होने के तुरंद बाद आ गया हमारा एक्जाक्ट लोकेशन एंवेज नौ चले चाते हैं Adobe Premiere clip में और Premiere clip में हम सेम वान मिनिट की clip को दोनों फोन में इंपोर्ट कर लेंगे और clip settings में जाके 50% slower करके यहां से बैक करके share पर टैप कर लेंगे और select कर लेते safe to gallery 1080p को select करके लेके आते हमारा stopwatch और यहां से stopwatch को भी चला लेते हैं ना दोनों फोन की GPU rendering स्टार्ट करेंगे continue पर टैप करके इन 3,2,1 गो ओके तो rendering स्टार्ट हो गया है और ना हम वीडियो को fast forward कर देंगे पर आप देख पाएंगे दोनों फोन की rendering speed दोस्तों जैसे आप देख सकते ही Realme U1 की Helio P70 ना सिर्फ अप लोडिंग टाइम में बलके GPU rendering में भी काफी फास्ट है Galaxy M20 की XNS प्रोसेसर से क्योंके U1 ने rendering को almost complete कर लिया जहां Galaxy में टेस्ट चल रहा है around 75% में U1 टेस्ट को खतम कर लिया 3 minute 40 seconds में और अभी देखते है के M20 को कितना टाइम एक्स्ट्रा लगता है rendering test को complete करने में finally M20 को खतम किया exactly 4 minutes 35 seconds में और राइट ना हम यहांसे stopwatch को हटा देंगे और दोनों ही फोन में इसी same screen पे रखके home button पे tap करके चले जाएंगे home screen पे और continue करेंगे हमारा speed test subway surfers को चला के तो यह अगें realme U1 में पहले लोड हुआ service surfers और अराउंड 5 seconds के बाद लोड हुआ galaxy में anyways ना यहांसे एक match चला के directly home button पे tap कर दिंगे game को background में pause रखके और ना हम चले जाएंगे PUBG में और PUBG को चला लेते है in 3, 2, 1 और राइट तो ना देखते हैं कि कौन से फोन में पहले आता है PUBG का मेन मेन्यू realme U1 में पहले लोड हो गया PUBG और अगें 5-6 seconds के बाद galaxy ने भी लोड कर लिया PUBG anyways तो अगें यहां से हम PUBG को background में रखके home button पर tap करके चले जाएंगे हमरे shopping apps में और Amazon को दोनों ही phone में चला लेते हैं Amazon का main homepage पहले लोड हुआ M20 में पर दोनों phone में Amazon की loading time में एकदम negligible difference है तो ना चले जाते है Flipkart में और यहां से Flipkart को चला लेते है Flipkart को U1 ने पहले लोड कर लिया तो ना यहां से चले जाते है home screen में तो फाइनली चलाते है Asphalt 9 और इसे चला के देखते है कि किसमें पहले लोड होता है Asphalt की मेन मेन्यू तो जैसे आपने देखा Asphalt की मेन मेन्यू पहले लोड हो गया U1 में पर बस एक सगन के अंदर M20 ने भी लोड कर लिया Asphalt 9 तो यहां से चले जाते है home screen और यहां पर मलेडास की विंडो में जैसे आप देख सकते हैं कि हमने पूरे टेस्क के टाइम सारे अप्लिकेशन को बैक्राउं में रखे थे ताकि अभी हम देख पाए दोनों फोन में से किसकी रैम मेनेजमेंट है बेडर तो रैम हुआ है नाव यहां से वापस home screen में जाके Twitter को यहां से चला लेते हैं तो के सो Twitter सिर्फ यूओन में रणिंग है और Galaxy ने ट्वीटर को restart किया है तो नेक्स चलाते है Instagram Twitter की तरह Instagram भी रणिंग है सिर्फ यूओन में चले चाते होम स्क्रीन में और चलाते है Facebook Facebook को दोनों ने ही रखा है अपने मेमरी में तो ना Google Maps को यहां से चला लेते है Maps रणिंग है सिर्फ M20 में और Realme ने इसे restart किया है और यह अभी जैसे आप देख पा रहा है कि Maps के बाद से अप्लिकेशन जैसे Premiere Clips, Subway Surfers और PUBG यह सारा अप्लिकेशन रणिंग हैं सिर्फ M20 में और ना ही सिर्फ यह अप्स बल्के दोनों शॉपिंग अप्स को रिस्टार्ट किया है सिर्फ U1 ने तो फाइली चलाते है Asphalt 9 और Asphalt की मेन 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 हमें मिला है सिर्फ Galaxy M20 में तो अगर बात करें पर्फॉर्मेंस की देन अप उपनिंग टाइम मुझे बेटर लगा Realme U1 में और Samsung की Experience UI में जो अप उपनिंग एनिमेशन होता है उसके वेज़े से आपको थोड़ा दीले दिखेगा किसी भी आप को M20 में चलाने के टाइम अगर बात करें GPU rendering की तो हमने अल्यदे देखा है कि Realme U1 की Helio P70 कुछ ज्यादा ही फास्ट है Samsung की Exynos 7904 प्रोसेसर से ना मैं रसके या फी RAM Management दोनोई फोन की बढ़िया है पर Memory Management काफी बेटर लगा मुझे गालक्सी में क्योंके दो तीन एप्लिकेशन को छोड़के M20 ने मोर दन हाफ अफ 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 ती एप्लिकेशन को अपने मेमोरी में रखा है पर U1 ने हर एक हेवी अप्लिकेशन और गेम लीजिए इसके साथ हम इस वीडियो को एंड करते हैं और मिलते हैं अगले वीडियो में